हेलो, rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और चटपटा nasta बनाने वाले हैं। ये वीडियो पूरा देखिए, उसके बाद आप भी ये nasta बना के तैयार कर सकते हैं और ये nasta आपको बहुत पसंद आएगा। ये मैंने एक भगोने में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है और जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा इसमें हम मटर डाल देंगे। ये मैंने 300 ग्राम मटर छील के ले लिए और जब तक हमारे मटर उबल रहे हैं तब तक हम एक चुकंदर को बारीक पीस लेते हैं। इसमें हमें पानी नहीं डालना है, बस सिर्फ चुकंदर को ही पीसना है। ये चुकंदर पीस के तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक छलनी में डाल लेंगे और इसे ऐसे प्रेस करके इसका जो भी रस है वो निकाल लेंगे। हम इसमें चुकंदर भी यूज़ करेंगे और चुकंदर का रस भी यूज़ करेंगे, लेकिन दोनों को अलग अलग यूज़ करना है। ये देखिए, जो भी चुकंदर में रस था वो निकल गया है और अब ये चुकंदर का ड्राई पार्ट है, इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। आप ये nasta बना के देखिए, आपको सच में बहुत पसंद आएगा। ये चुकंदर का काम हमारा हो गया है। तब तक हम आटा लगा लेते हैं। ये मैंने 2 कटोरी आटा छान के ले लिया। इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और 1 बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल से ही हमारा nasta एकदम खस्ता बनेगा। नमक और तेल को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक टाइट आटा लगाना है। आप तेल की जगह घी भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए, आटा लग के तैयार हो चुका है। हम इसे थोड़ा सा मसल लेते हैं। उसके बाद इसे 10 मिनट के लिए ढक के रख देते हैं ताकि आटा अच्छे से फूल के तैयार हो जाए। जब तक हमने आटा लगाया तब तक ये देखिए हमारे मटर अच्छे से उबल चुके हैं। एक मटर मैं आपको दबा के दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से मैश हो रहा है। अब हम मटर को एक दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। सारे मटर हमने दूसरे बर्तन में निकाल लिए।
ये बर्तन थोड़ा छोटा लग रहा है तो हम इसे बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि ये अच्छे से मैश हो जाए। ये देखिए मेरे पास मैशर है तो मैं इसे गरम गरम में मैशर से मैश कर रही हूँ। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप इन्हें थोड़ा ठंडा होने दीजिए, उसके बाद मिक्सी के जार में डाल दीजिए और दरदरा सा पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। आप रुक रुक के मिक्सी को चलाएंगे तो ये ऐसा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। ये मैंने 4 उबले हुए आलू लिए। आलू को भी हमें तोड़ के डाल देना है। आलू पहले से ही उबले हुए हैं। चारों आलू को हमने तोड़ के डाल दिया इसमें। अब हमने जो चुकंदर का ड्राई पार्ट रखा था वो इसमें डाल देंगे। चुकंदर का रस हमें बाद में यूज करना है। अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देते हैं। हमें मसालों को भूनना नहीं है, इसलिए इसमें हल्दी नहीं डालेंगे। 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर लेंगे और आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक, आधा चम्मच जीरा पाउडर और 1 चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे। आलू बॉईल करते टाइम मैंने पहले इसमें थोड़ा सा नमक डाला था, इसलिए मैं नमक कम डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक कम ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए चम्मच से इतना ही मैश हुआ है। अब हम इसे हाथों से मैश करेंगे ताकि इसमें जो भी आलू के बड़े टुकड़े हैं वो अच्छे से मैश हो जाए। ये हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो चुकी है। आप चाहे तो इसमें धनिया पत्ती भी काट के डाल सकते हैं। और ये देखिए आटे को रखे हुए हमें 10 मिनट हो गए हैं। इसे एक बार मसल लेंगे और इसके बाद इसकी छोटी छोटी लोइयां बना लेंगे। पूरी बनाने के लिए जितनी बड़ी लोई लेते हैं उतनी ही हमें लोई बना के तैयार करनी है। ये देखिए मैंने 2 लोइयां बना के तैयार कर ली है। इसी तरह सारी लोइयां बना के तैयार कर लेंगे और इनको एक कपड़े से ढक के रख देंगे ताकि ये लोइयां सूखे नहीं। अब मैंने एक लोई ली है, इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि ये बेलन पे चिपके नहीं और इसकी एक पूरी बेल लेंगे। अब हम इसके ऊपर ये स्टफिंग रखेंगे। स्टफिंग को हमें आधे में ही रखना है। आप स्टफिंग अपने हिसाब से कम ज़्यादा इसमें यूज़ कर सकते हैं। अब हम पूरी को बीच में से पलट लेंगे और इसके किनारे अच्छे से बंद कर लेंगे। अगर आपको लग रहा है कि ये खुल जाएंगे तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा किनारों पे पानी लगा दीजिए, उसके बाद इसको बंद कर लीजिए। अब देखिए ये जो हमने चुकंदर का रस निकाल के रखा था वो इसके ऊपर लगा देंगे। इससे ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगी।
ये देखिए, पूरी में हमें एक साइड में ही लगाना है। और ये देखिए, कढ़ाई में तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये nasta डालेंगे। जिस साइड में हमने चुकंदर का रस लगाया है उस पार्ट को हमें ऊपर रखना है और ऐसे थोड़ा थोड़ा तेल ऊपर डालेंगे ताकि ये nasta हमारा अच्छे से सिक के तैयार हो जाए। जब ये एक तरफ से हल्का सा सिक जाए तो इसे हम पलट लेंगे और दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाए तब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह हम बाकी का सारा nasta बना के तैयार कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है ताकि हमारा nasta एकदम खस्ता बने। ये देखिए, दूसरा भी हमारा तैयार हो चुका है। अगर आपके पास बड़ी कढ़ाई है तो आप इसमें 3-4 एक साथ भी डाल सकते हैं। अब हम इन्हें केचप के साथ सर्व कर लेंगे। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।